हलो फ्रेंड इस वेलकम बैक तु माय चैनल आज की स्पीड में हम बात करने वाले पिछलो जो मैंने वीडियो डाला था कि इंडिया ने 52 चाइनीज एप्स को यहां पे बैंड कर दिया था तो काफी लोगों को यह वीडियो काफी यह पसंद आई और बहुत लोगों ने मुझ सार एप में हम रिगुलर यूज करते थे और उसके कारण मुझे अब प्रॉबलम हो सकता है तो मैं यहां पर इस सारे एप के अल्टर्नेटी बताने वालो और यहां पर एक छोटा सा इफॉर्मेशन दूँगा अखिर क्यों ऐसा किया गया तो यार बिना किसी देरी के लगा तो यहां पर आपको बता दूँ यह इतना घटिया एप है जिसका मैं बारे में बताने लगो तो पता नहीं क्या हो जाएगा तुम क्या क्या समझने लोगा इस क्या गलती कर दिया इस एप को अपने मोवायल पर रखके तो यार उस सभी चीज को साइट करते हैं वैसे इंड रख सकते हैं जिए उन्हें भी अपना एक ब्राउजर रखा हुआ है उस ब्राउजर को तुम जोच कर वहां पर कोई दिक्कत नहीं आने वाले सकेंड जूम को बैंड नहीं किया गया है लेकिन हां हम एक तरफ से अपने तरफ से कदम ले सकते हैं और जूम एप के लिए एक जेंडर और जो हैं पर मैंने बताया था कि यह बहुत इंपोर्टेंट आप हर को इस चीज का यूज करता है लेकिन अब यहां गडबल हो गया कि आप इसकी जगहां पर क्या यूज कर नहीं सकते तो मैं यहां पर आपको एक छोटा सा एक जहांपल देता हूं कि यहां पर आ बहुत इंपोर्टेंट अप था अगर यह हड़ जाता है तो हमें काफी जादा प्रॉब्लम हो सकता है तो यहां पर मैं बता दूँ उसके लिए एक अल्टरनेटिव एप है एड़ॉप स्कैन का यूज कर सकते हो माइक्रोसॉफ्ट स्कैन का यूज कर सकते हो दो एप है इस उसके तुरू तुम सारा चूच यहां पर खोल सकते हो और उससे काफी बेतर ही होने वाला है यह चीज अगर आगे चलते हैं वहां पर नेक्स्ट आप आता है वीचाट वीचाट तो काफी लोग ने यूज करना बंद कर दिया था फिर भी यहां पर कुछ लोग उसको में यँचेकर यूपन shout now a Karen यसाट नहीं वाला है मत इस्टॉल करनाओ वहना दिख άज दिखाना के लिए और पैसे खीजने के लिए और वहां पर तुम्हारी डेटा लेने के लिए चाक्पा यूज करते अ पीर विर ऑन उस्य सकते तो वो सारा सारा Разव कुछ को आरेंज कर देगा वहाँ से तुमहारे पास वो जो कुछ डिलीट नहीं करता था, पीन हम round रौकस यह इक तो उससे बेटर यह वाला होने वाला उसके बाद में यहां पर बात करता हूँ तुम्हें करो यहां कंश करो क्या दिक्कत वाली बात हो जागे उसमें तुम बात करेंडिंग प्याता मैं इसके बारे में बात कर लेता हूँ मैं टिक टॉक हो गया लाइक की हलो यह इस तरह का जितना भी आप है उससे तो बैंट करी दिया गया, तो लोग, इसमें काफी लोग इस पर dependent भी थे, काफी लोग तीन बार इसमें time भी देते थे, काफी लोग बेगारी भी थे तो उन सभी के लिए एक और आप के बारें बता जाता है जो इंडिया ने अपने तरफ से लॉंच करके रखा हुआ है मित्रो मित्रो को यूज़ कर सकते हो बहुत ही जल्दी रिसेंटली यह अप लॉंच किया हुआ है उसमें कुछ-कुछ काम चल ही रहे है उसके बाद अगर यह एप ठीक हो जाता है तो इंडिया के तरफ से बहुत ही अच्छा कदम होगा कि नहीं इंडिया पर भी एक ऐसा एप लॉंच किया है जो कि पूरा मार्केट को हिला सकता है और एडिटिंग के लिए भीभा वीडियो करके कुछ आप आता था बहुत लोग उस पे किया, इसके जगापर मैंने आपको काफी सारा जानकारी दे दिया कुष चूट गया लगा तो मैं इसे कमेंट सकने में माता कमेंट कमेंट काफी लोग धे देखने की लिए A ओ अब यहाँ पर भी सकते हो और मैं इहां पर डारेक्ट आ जाता हूँ आखिर इसे क्यों अनिस् है तो वहाँ पर सारे apps के ओपर government का control है और government चाहे तो उस app का data अपने लिए अपने फाइदे के लिए यूज कर सकती इसी लिए इस सारे चीज को ban किया गया है तो प्लीज अगर government ने कुछ decision लिया है तो उसके ओपर अटल रो ना कि उसके खिलाब आप जाने का कोशिस करो और काफी लोगों को मैं यहां पर बता देता हूँ बहुत वीडियो पसंद आने वाला है गाइस और अगर यह वीडियो तुम्हें पसंद आता है तो प्लीज सेर करना लाइक कर देना और सब्सक्राइब कर देना मेरे इस वाले चैनल को और मैं मिलता ह इस चैनल के नेक्ट वीडियों को है तब तक के लिए पड़ाए गाइस